दोस्तों नमस्ते, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Stock Market का XYZ में। दोस्तों अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे इस चैनल पर विजिट किए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो हम अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों आज की वीडियो में फिर से जो है हम TTML का जो शेयर है उसके बारे में रिव्यू करेंगे। तो दोस्तों आप जानते हैं कि ये शेयर पिछले पाँच दिन में ऑलमोस्ट जो है डबल हो चुका है और देखेंगे कि इसका जो वैल्यूएशन है वो क्या है, क्या वो इस लायक है कि हम उसमें जो इन्वेस्टमेंट करें। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों आपको पता है कि पिछले कुछ दिनों से दिनों से लगातार इसमें खुलते ही जो है अपर सर्किट ये जो हिट कर रहा है और अभी जो है इसके अपर सर्किट में जो है चेंज हो गया है। पहले वो लगभग बीस परसेंट के आसपास था, अभी वो दस परसेंट के आसपास जो है आपको दिखाई देगा। और दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं कि सोलह अक्टूबर का है, उस दिन जो इसकी कीमत दो रुपये पिचहत्तर पैसे थी। और दोस्तों अगर अगर आप तेईस अक्टूबर को देखेंगे तो लगभग आपको पाँच पे पाँच रुपये पैंसठ पैसे जो है दिखाई देगी। और यहाँ पे आप इसका सर्किट भी जो है देख सकते हैं, लगभग दस परसेंट के आसपास दिखेगा, nine point seven one percent जो है आप जो है उस दिन गया था। तो दोस्तों ये शेयर जो है काफ़ी तेज़ी के साथ जो है ऊपर गया था। लेकिन दोस्तों क्या ये ये इतना फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग शेयर है कि ये वहाँ पे जो है सस्टेन कर सके या और कुछ। तो दोस्तों यहाँ पे हम इसका जो ओवरऑल स्टॉक एनालिसिस है वो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप इजीली देख सकते हैं, first flat result in June twenty, जो जून ट्वेंटी क्वार्टर के चलते वो एकदम फ्लैट थे। Debt equity ratio H Y highest at minus zero point six time. तो दोस्तों ये देख सकते हैं आपको जो इसका जो डेट इक्विटी रेशो वो बहुत हाई था। अगर आप इसकी नेट सेल की बात करेंगे तो lowest at rupees two forty three point thirty crore, तो वो जो है लोवेस्ट थी। इसके अलावा दोस्तों अगर आप यहाँ देखेंगे तो देख सकते हैं risky negative book value, this stock is trading risky as compare to its average historical valuation. तो दे, दे सकते हैं दोस्तों जो अभी जो इसकी ट्रेडिंग है वो बहुत ही रिस्की उसमें जो हो रही है। अगर आप इसका जो पिछला एवरेज हिस्टोरिकल डाटा, पिछला जो डाटा उसके अकॉर्डिंग अगर आप इसकी जो हिस्टोरिक वैल्यूएशन है उसके हिसाब से देखेंगे तो at present this stock is trading risky. तो जो है इसमें बहुत जो है रिस्की जो ट्रेडिंग है। Over the past year while the stock has generating return of one one zero point four percent, एक सौ दस percent, its profit has fallen by minus twelve point five percent. तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पिछले एक साल में जब स्टॉक ने रिटर्न जो है एक सौ दस परसेंट का दिया है, लेकिन दोस्तों जो इसका प्रॉफिट है वो नीचे गिरा है लगभग माइनस ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। तो दोस्तों इन दो चीज़ों को अगर आप देखेंगे तो इस शेयर में जो ट्रेडिंग जो है काफ़ी रिस्क आपको नजर आएगी। इसके अलावा दोस्तों अगर आप इसको थर्ड पॉइंट को इधर देखेंगे तो आप देख सकते हैं despite the size of the company, company के साइज को देखते हुए domestic mutual fund holding only zero percent of the company. जो और तो इसके जो कंपनी के ओवरऑल साइज़ को देखते हुए उसमें जो है म्यूचुअल फंड की जो investment है वो आपको सिर्फ जीरो परसेंट यानी उसकी कोई होल्डिंग आपको नज़र नहीं आएगी। Domestic mutual fund have capability to do in depth on the ground research. तो mutual fund, domestic mutual fund क्या करते हैं, उनके अंदर वो कैपेबिलिटी होती है कि वो ग्राउंड लेवल पे रिसर्च करते हैं उन कंपनी के ऊपर। They small stake may signify either they are not comfortable at the price और the business. तो अगर वो दोस्तों किसी में थोड़ा भी जो investment करते हैं तो वो जो उसका ग्राउंड लेवल है उसकी रियलिटी और उस पर रिसर्च करके जो उसके बाद ही करते हैं। और अगर वो दोस्तों ए, किसी में investment नहीं है तो इसका मतलब है कि वो उसके साथ कंफर्टेबल नहीं है जो उसका प्राइस है अभी शेयर का और the business जो उसका बिजनेस है, यानी कि जो उसकी वैल्यूएशन है किसी शेयर की उसके साथ जो वो फ्रेंडली नहीं है, मतलब उनको लगता है कि वो काफ़ी हाई साइड है या जो उनका बिजनेस है वो बिजनेस ऐसा नहीं है कि जो उसमें आगे फ्यूचर में ग्रोथ हो जिससे कि वो जो है रिटर्न बना के ले सके और जो अपने जो म्यूचुअल फंड शेयर होल्डर है उनको जो है एक बढ़िया रिटर्न जो हो म्यूचुअल फंड दे सके। तो दोस्तों यहाँ आप इन तीन चीज़ों को देखेंगे तो आपको नज़र आएगा कि इस शेयर में investment जो है बहुत रिस्की है और आपको पता है कि आज अभी ये जो है अपने 52 हाई के ऑलमोस्ट जो है ट्रेड कर रहा है। अगर दोस्तों आप जो है इसकी बैलेंस शीट देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको मार्च ट्वेंटी नाइनटीन की दिखेगी, मार्च ट्वेंटी की। तो अगर आप बोरोविंग देखेंगे तो आप देख सकते हैं इसमें लगभग आपको सोलह हज़ार छः सौ पंद्रह करोड़ की, हालांकि मार्च टू थाउजेंड नाइनटीन के मुकाबले आपको वो कम होती दिखेगी, माइनस थर्टीन परसेंट। और दोस्तों अगर आप फिक्स एसेट्स की बात करेंगे वो सात सौ उन्नीस करोड़ जो है आपको नज़र आएगी। अगर करंट एसेट्स की बात करेंगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं मार्च में जो है वो आपको लगभग तीन हज़ार पाँच सौ सत्रह करोड़ की नज़र आएगी। और जो अगर इसकी मार्च ट्वेंटी की आप बात करेंगे तो आपको सिर्फ फाइव नाइन्टी फाइव करोड़ की नज़र आएगी। तो दोस्तों इसमें भी जो है आपको गिरावट नज़र आएगी। इसके अलावा दोस्तों अगर इसका रिटर्न देखेंगे तो रिटर्न आपको दे, देख सकते हैं अभी रिसेंट की वजह से जो है इसको आपका ओवरऑल रिटर्न जो आपको इसमें बढ़िया नज़र आएगा। अब अदरवाइज आप देखते तो इसमें आपको बहुत ज़्यादा रिटर्न जो है नज़र नहीं आता। वन डे का आप देख सकते हैं नाइन पॉइंट नाइन थ्री, इससे पहले ये जो है ट्वेंटी परसेंट का इसमें सर्किट था जो आपको चेंज कर दिया गया है, वो टेन परसेंट हो गया है। वन वीक का आपको one zero eight, one month की जो है वन जीरो फाइव परसेंट जो है आपको इसमें जो है नज़र आएगा। थ्री मंथ का सिक्सटी फाइव, सिक्स मंथ का one zero one, Y T D almost one seventy, one sixty one, one year का ऑलमोस्ट आपको वन टेन परसेंट रिटर्न नज़र आएगा। टू ईयर की बात करेंगे तो फोर्टी परसेंट, बाकी three four five six five ten जो है ओवरऑल जो आपको पूरा जो इसका रिटर्न जो माइनस में नज़र आएगा। अगर दोस्तों आप पिछले एनएससी की ट्रेडिंग डे की बात करेंगे तो आप देख सकते हैं लगभग आठ लाख पैंतालीस हज़ार पाँच सौ छियालीस traded traded volume of share की आपको दिखाई देगी। और देख सकते हैं जो इसमें लास्ट में ऑर्डर लगे थे वो लगभग आपको फोर्टी Two lakh fifty thousand six hundred seventy four quantity के जो है आपको यहाँ पे लगाए हुए दिखाई देंगे और उसका बॉइंग प्राइस था फाइव पॉइंट सिक्स फाइव। और दोस्तों अगर आप डिलीवरी देखेंगे तो आप देख सकते हैं लगभग पूरी जो आपको हंड्रेड परसेंट जो है डिलीवरी नज़र आएगी। इसका मतलब जिन लोगों ने काफ़ी लो में खरीदा था उन्होंने जो है इसमें जो अपना जो थोड़ा बहुत प्रॉफिट जो है बुक किया है, तो वही क्वांटिटी जो आपको अक्रॉस क्लाइंट लेवल जो ट्रैवल क्लाइंट लेवल पूरी की पूरी जो है डिलीवरी आपको नज़र आएगी। तो क्वार्टर वाइज रिजल्ट आप यहाँ पे दोस्तों वो भी दे सकते हैं, ये आपको पूरा लैक में नजर आएगा। मार्च के मुकाबले आप देख सकते हैं जून में जो है आपको बहुत ज़्यादा जो है इसमें जो है लॉस जो नेट प्रॉफिट माइनस में नज़र आएगा। दोस्तों इस पर प्लेज नहीं है, ये एक अच्छी बात है। तो दोस्तों मुझे लगता है कि आपको जो है इस शेयर में अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, पहले तो मैं एक ही सजेशन रहेगा कि आप ना करें, क्योंकि दोस्तों अभी ये 52 वीक हाई हाई जो है उससे भी ऊपर जो ये ऑलमोस्ट अभी नया इसने जो बनाया है, हो सकता है कि आपको इसमें थोड़ा सा अपसाइड और मूवमेंट दिखे, क्योंकि दोस्तों फंडामेंटली इसमें ये स्ट्रॉन्ग न्यूज़ नहीं है जिसकी वजह से बेसिस पे चल रहा है। ओवरऑल इसमें जो आपको पूरा खेल इस में जो नज़र आएगा, और दोस्तों इसमें जो है हमें जो है बिल्कुल भी नहीं फंसना है। तो दोस्तों मेरा तो एक ही सजेशन रहेगा कि आप इसको जो है अभी अवॉइड करें तो ठीक ही रहेगा, क्योंकि मुझे लगता है आप इसके नीचे आने के चांसेस आपको ज़्यादा दिखाई देंगे। हो सकता है कि और आपको थोड़े दिन इसमें एक दो दिन, दो चार दिन जो भी है अपर सर्किट दिखाई दे, लेकिन ये डेफिनेटली जो नीचे आएगा। लेकिन फिर भी दोस्तों अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो मेरा आप ऐसे शेयरों में एक ही सजेशन रहता है कि बहुत ही कम जो है आप जो अपनी वैल्यू लगाएं, मतलब पैसा इसमें इन्वेस्टमेंट करें ताकि आपका डूब भी जाए, आपका फंस भी जाए तो आपको जो है ज़्यादा परेशानी का सामना ना, ना करना पड़े। अदर आप इसको अवॉइड करें तो उससे अच्छा कुछ नहीं है। कोई और शेयर जो है इस कैटेगरी में आपको और बढ़िया इससे मिल जाएंगे, तो आप हो सके तो उसको देखें, क्योंकि जिस शेयर में दोस्तों रिटेल इन्वेस्टर बहुत ज़्यादा भागते हैं तो ऑपरेटर जो उसमें अपना गेम स्टार्ट कर देता है, क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर जो उसमें बहुत ज़्यादा जो है बुलिश हो जाते हैं और वहीं से जो अपना वो गेम स्टार्ट करता है। वो क्या करते हैं दोस्तों, इसको बढ़ाते हुए ले जाएंगे, फिर बीच में एक बार इसको गिराएंगे तो क्या होगा, रिटेल इन्वेस्टर सोचेगा कि अभी जो है ये और ऊपर नहीं जाएगा और वो फिर जो है उधर जो अपनी एंट्री ले लेता है। और फिर वो क्या करते हैं, उसको ज़्यादा होगा तो एक दो और अपर सर्किट लगाए और फिर इतनी तेज़ी से नीचे गिराएंगे दोस्तों कि जो हम रिटेल इन्वेस्टर है फिर उनको निकलने का जो है पता नहीं होता। तो दोस्तों अगर आप ये डिसाइड कर सकते हैं कि आपको कब इस शेयर में से जो है एग्जिट करना है, अगर आप एंट्री कर लेते हैं तो दोस्तों डेफिनेटली जो है आप इसमें जा सकते हैं। अदरवाइज मेरा एक ही सजेशन है कि आप इसको अवॉइड करें तो अच्छा है, क्योंकि बहुत ही रिस्की शेयर है, आपका पैसा पूरा का पूरा इसमें डूब भी सकता है, क्योंकि फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है नहीं, हालांकि प्लेज बिल्कुल नहीं है। और अभी जो रिजल्ट आएंगे तो वो भी कुछ मेरे को नहीं लगता कि इतने खास आएंगे पिछले को देखते हुए कि बहुत ज़बरदस्त जो है ये रिकवरी दिखाएगा।
क्योंकि दोस्तों जो इसका बिजनेस मॉडल है आपको पता है उसमें कंपटीशन बहुत है और ऑलमोस्ट जितनी भी कंपनी है सभी जो है बहुत ही अंडर प्राइस में है। चाहे एयरटेल ले लीजिए आप, वोडा आइडिया ले लीजिए, तो सभी के ऊपर ज़बरदस्त प्रेशर है, तो इसका असर भी जो है आपको इस शेयर पे दिखाई देगा। तो मेरा एक ही सजेशन है, आप इसको अवॉइड करें। अगर फिर भी एंट्री करनी है तो बहुत ही कम अमाउंट से, ताकि जो आपका डूब भी जाए तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो। तो दोस्तों मेरा इसमें यही सजेशन था। तो दोस्तों बाकी आपकी मर्जी, पैसा आपका है और जो मैं हमेशा बोलता हूँ, जो मैं आपको बताता हूँ, सिर्फ एजुकेशन और नॉलेज पर्पज़ के लिए होता है। investment करना ना करना वो आपकी मर्जी है। और जब भी आपकी investment करें तो अपने फाइनेंस एडवाइसर से जो है सलाह ज़रूर लें और उसके बाद ही जो है आप जो है investment करें। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।